पांथ ने गलती की तो गंभीर ने कहा पांथ को सीखना चाहिए धोनी सारी जिंदगी किरकेट नहीं खेलेंगे नमस्कार दोस्तों आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों भारत और और उस्टेलिया के बीच महौली बंडे में भारते टीम ने शिकर दवन की शत्किया पारी और रोही शर्मा की 95 रनों की पारी के बदोलर 358 रनों का स्कोर खड़ा किया जवाब में उस्टेलिया की टीम की शुरुवात खराब रही और एरॉन फिंच और शोन मार्श जल्दी ही आउट हो गए इसके बाद पीटर हैंसकॉम और उस्मान ख्वाजा के 23 विकेट के लिए रिकॉर्ड शत्किया शाज़ेदारी हुई दोनों बल्लेवाजू ने मैच में उस्टेलिया को चांस जिंदा रखे और रन बनाते गए इस दोरान विकेट के बीछे डिशम पंथ ने कई फंबल किये हैंसकॉम और ख्वाजा की साज़ेदारी के दोरान एक कैच भी पंथ ने टपका दिया पंथ का ऐसा प्रजशन देखकर टीवी पर कमेंटरी कर रहे हैं गौतम गभीर ने कहा कि पंथ को अब मैदान में से भारते टीम में अपनी भूमी का निभाने के लिए योग हैं और आइपियल में वह ऐसी परिश्चितियों का कई बार सामना कर चुके हैं दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धरन्यवाद